हेलो दोस्तों, dscienceacademy में आप सभी का स्वागत है। jaundice या पीलिया, यह बीमारी का नाम आप सभी ने सुना ही होगा, जो कि लीवर में संक्रमण के कारण होता है। इसी से संबंधित प्रमुख चार बिंदुओं पर बात करेंगे। पहला, पीलिया के लिए लीवर का कार्य। दूसरा, पीलिया क्यों होता है। तीसरा, पीलिया के लक्षण। चौथा, पीलिया से बचने के लिए ध्यान रखने वाला प्रमुख बातें। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा कि आप पीलिया से कैसे बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट, पीलिया के लिए लीवर का कार्य। लीवर शरीर का सबसे दूसरा बड़ा अंग होता है और शरीर में कई अलग-अलग कार्य करता है। लीवर आपके खाने व पीने की सभी चीज़ों की प्रक्रिया करता है। आपका लीवर आपके शरीर के उपयोग के लिए भोजन और पेय पदार्थों को ऊर्जा और पोषक तत्वों में परिवर्तित करता है। यह आपके रक्त में से अधिक हानिकारक पदार्थों को फिल्टर करता है और आपके शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। पीलिया पीले रंग के पदार्थ के कारण होता है, जिसका नाम bilirubin है। यह रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है। जब ये कोशिकाएं मृत हो जाती है तो लीवर इनको रक्त से बाहर फिल्टर कर देता है, लेकिन लीवर में कुछ दिक्कत होने के कारण लीवर में यह प्रक्रिया ठीक से नहीं हो पाता और bilirubin बढ़ने लगता है। इसी के चलते हमारी त्वचा पीली नज़र आती है और हमें पीलिया होने का खतरा हो जाता है। दूसरा पॉइंट, पीलिया क्यों होता है? रक्त में bilirubin के बढ़ जाने के कारण त्वचा, नाखून और आंखों का सफ़ेद भाग पीला नज़र आने लगता है। इस स्थिति को पीलिया या jaundice कहते हैं। पीलिया से पीड़ित मरीज की पेशाब का रंग भी पीला नज़र आता है। पीलिया साधारण बीमारी जैसा लगता है, मगर इसका सही समय पर इलाज न होने पर यह बहुत भयंकर परिणाम देती है, जो कि मनुष्य की डेथ भी हो सकती है। यह लीवर से संबंधित रोग है और इसमें मरीज की जान तक जा सकती है। नवजात शिशुओं में ये समस्या ज़्यादातर देखी जाती है, लेकिन वयस्क भी इसके शिकार होते हैं। तीसरा पॉइंट, पीलिया के लक्षण। इन लक्षणों से आप पीलिया की पहचान कर सकते हैं, जो कि निम्न है। पहला, bilirubin का स्तर खून में बढ़ने से त्वचा, नाखून और आँख का सफ़ेद हिस्सा तेजी से पीला होने लगता है। दूसरा, फ्लू जैसे लक्षण दिखाई देना, इसमें मरीज को ठंड लगती है, बुखार आता है, उल्टियाँ भी आने लगती है। तीसरा, लीवर की बीमारियों की तरह इसमें भी पेट दर्द, भूख न लगना, खाना खाने पर हजम न होना जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। चौथा, वज़न घटने लगता है। पांचवा, गाढ़ा पीला पेशाब होने लगता है। छठवां, लगातार थकान महसूस होता है। इस लक्षण से आप पीलिया की पहचान करें और डॉक्टर के पास ज़रूर इलाज करवाएं। चौथा पॉइंट, पीलिया से बचने के लिए ध्यान रखने वाला प्रमुख बातें। तो अगर आपको पीलिया हो गया है तो आप कौन-कौन से बातें ध्यान रखेंगे, आप कैसे बच सकते हैं। किसी भी बीमारी के दौरान सही खान पान बेहद ज़रूरी है। पीलिया के दौरान नियमित भोजन व हल्की फुल्की एक्सरसाइज की जा सकती है। ज़्यादा ख़राब हो तो परहेज करें और पूरी तरह से आराम करें। इसके अलावा लिक्विड डाइट लें और फलों का जूस पीते रहें। संतरा, नींबू, नाशपाती, अंगूर, गाजर, चुकंदर, आंवले का जूस फ़ायदेमंद होगा। भारी खाना न खाएं, खाने की जगह दली खाना खाएं। नाश्ते में अंगूर, सेब फल, पपीता, नाशपाती को जगह दें। नारियल पानी भी इस दौरान काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, इसे कम से कम दो बार लें। इसके अलावा खाने में उबली हुई पालक, मेथी, गाजर, दो गेहूं की चपाती और एक गिलास छाछ। चिकनाई युक्त पदार्थ जैसे घी, तेल, मक्खन, मलाई कम से कम पंद्रह दिन तक न खाएं। इसके बाद चौड़ी मात्रा में मक्खन या जैतून का तेल उपयोग कर सकते हैं। इस दौरान भोजन ऐसा होना चाहिए जिसमें पर्याप्त protein, vitamin C, vitamin E और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स मौजूद हो। ठीक होने के बाद भी भोजन में लापरवाही न बरतें।
तो आई थिंक आपको पीलिया से संबंधित पूरी जानकारी मिल गया होगा। अगर आपका कुछ सजेशन है तो comment करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.